हेलो नमस्ते आदाब सत श्री अकाल केम छो एंड कैसा का है दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त Naman Gupta from CAR SONICS Minister Road Hyderabad. And दोस्तों आज के हमारे वीडियो में हम आपके सामने लेकर आए हैं about a 360 camera installation in the company stock player of this Venue 2024 facelift base variant. जी हाँ दोस्तों, 2024 की वेन्यू बेस वेरिएंट है, ये फेसलिफ्ट मॉडल है। ये बेस वेरिएंट के कंपनी के प्लेयर के अंदर बाय डिफ़ॉल्ट एक रिवर्स कैमरा भी नहीं आता है। एंड आज हमने इसके कंपनी के प्लेयर के अंदर plug and play socket to socket एक 360 कैमरा डाला है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से कैमराज इसके अंदर इंस्टॉल हुए हैं, किस तरीके से 360 इसमें काम करेगा। एंड दोस्तों हम ये भी देखेंगे कि किस तरीके से कैलिब्रेशन होने के बाद इसका बर्ड व्यू कैसा ब्यूटीफुल तरीके से दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं about the demonstration of the Razr 2.0 360 camera. Well सामने अगर आप देखोगे दोस्तों, हमने यहाँ पर ग्रिल के अंदर फ्रंट कैमरा इंस्टॉल किया है जो ब्यूटीफुल तरीके से फिट हो जाता है। ये बेसिकली गाड़ी के एग्जैक्टली सामने क्या हो रहा है पूरा व्यू हमें कवर अप कर देगा। अगर साइड कैमरास की हम बात करेंगे तो साइड मिरर्स के अंदर वो इस तरीके से फिट होते हैं कि भाई आप बोल ही नहीं सकते हो कि भाई ये कोई कंपनी के साथ बिल्ट इन आया है या हमने कोई आफ्टर मार्केट में एडिशनली लगाया है। एंड लाइकवाइज अगर आप गाड़ी के पीछे का जो रेयर कैमरा है उसे भी देखोगे तो वो भी एकदम फ्लश तरीके से फिट हो जाएगा। Can you see this? ये तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये जो चारों कैमरास है कंपनी प्लेयर के अंदर किस तरीके से डिस्प्ले करते हैं। आइए गेट इन। तो दोस्तों आप देख सकते हो हमने यहाँ पर कोई सिस्टम को चेंज नहीं किया है। हमने यहाँ पर सेम कंपनी का जो बाय डिफ़ॉल्ट बेस वेरिएंट के अंदर प्लेयर आता है वेन्यू के, उसी को रिटेन किया है। लेकिन जो बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी के साथ एक रिवर्स कैमरा भी नहीं आता था, हमने आज इसके अंदर हमारा रेजर का 2.0 सीरीज़ का 360 कैमरा इंटीग्रेट करा है। तो अगर आप देखोगे जब मैं गाड़ी पहले स्टार्ट करूंगा तो पहले गाड़ी के पूरे चारों तरफ का राइट राउंड एक व्यू यहाँ पर दिखाई देगा। गाड़ी के आगे पीछे कैसा क्या है आप देख सकते हो, पूरा 360 व्यू इसके अंदर कवर हो रहा है। So this is all the time, मतलब हमेशा जब भी आपकी गाड़ी फर्स्ट टाइम ऑन होगी तो आपको गाड़ी के चारों तरफ का व्यू एक सर्कुलर बता के बर्ड व्यू और गाड़ी के सामने का व्यू कि भाई सामने कितनी दूर है दीवार या जो भी है वो आपको इधर डिस्प्ले करेगा। ये आपको कुछ सेकंड के लिए लास्ट करेगा and then it will go back to the original display. हम जब यहाँ पर रिवर्स गियर डालेंगे तो एज इट इज़ आप देख सकते हो मुझे रिवर्स का व्यू एंड साथ में बर्ड व्यू प्रॉपर तरीके से डिस्प्ले कर रहा है। रिवर्स गियर हटाते ही एज इट इज़ गाड़ी के सामने का व्यू आ जाएगा। लाइक वाइज राइट इंडिकेटर जब डालूंगा तो राइट साइड का पूरा व्यू आ जाएगा, बोथ बर्ड व्यू में और इंडिविजुअल व्यू में। एंड लेफ्ट इंडिकेटर डालूंगा जब as it is left side का पूरा व्यू आ जाएगा। इंडिकेटर ऑफ करते ही गाड़ी के सामने का व्यू आएगा कुछ सेकंड के लिए एंड then वापस वो कंपनी के प्लेयर के अंदर वापस शिफ्ट हो जाएगा।
ये जो टाइम ड्यूरेशन है कि भाई इंडिकेटर्स बंद होने के बाद सामने का कैमरा कितनी देर आना चाहिए, वो भी हम इसमें कस्टमाइज़ कर सकते हैं। द बेस्ट पार्ट इज़ दोस्तों, अभी जो आपने देखा है बेसिकली रिवर्स गियर डाले जब या इंडिकेटर्स डाले जब का ही व्यू देखा है। हमें अगर रनिंग में भी ये 360 व्यू को ऑपरेट करना है तो हमें ये एक आई ड्राइव मिलेगा। ये एक वायरलेस डिवाइस है जो बिना कोई होल ड्रिलिंग, बिना कोई स्क्रू फिटिंग के बैठ चुका है। तो हम जब इसमें क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक 360 ऑन हो जाएगा। नीचे हमें इधर अलग अलग मोड्स मिलेंगे, जैसा ये फ्रंट व्यू हो गया है, ये फ्रंट पैनारोमिक व्यू हो गया है, ये फ्रंट टॉप व्यू हो गया है, लाइकवाइज ये rear view, rear panoramic view, rear top view, ये हमारा बर्ड व्यू हो गया है पूरा, ये गाड़ी के टायर्स का व्यू हो गया है। आप देख सकते हो टायर्स टर्न कर रहा हूँ तो यहाँ पर एज इट इज़ डिस्प्ले कर रहा है। लाइकवाइज ये डोर्स का व्यू हो गया डोर खोलने के टाइम पे, एंड साथ ही साथ हमें यहाँ पर एक और एक व्यू मिलेगा, that is the drone view. तो हम बेसिकली जैसा इधर आई ड्राइव को घुमाएंगे सेम उसी तरीके से सिस्टम के अंदर भी एक पर्सपेक्टिव चेंज होगा कि भाई गाड़ी को मुझे पीछे से देखना है या नहीं, मुझे गाड़ी को आगे से देखना है, मेरे को गाड़ी को लेफ्ट राइट राइट साइड से देखना है या लेफ्ट साइड से देखना है, जैसा जो चाहूँ एज इट इज़ ये पर्सपेक्टिव को चेंज कर सकता हूँ। द बेस्ट पार्ट हमारा 360 का दोस्तों इज़ टू थिंग्स. एक तो उसकी क्लैरिटी। आज 360 कैमरा इतने क्लैरिटीज़ और इतने क्वालिटीज़ में आ चुके हैं, बट ये रेजर कंपनी का जो हम 360 डालते हैं उसकी क्लैरिटी आप खुद देख सकते हो is top notch. Second is the calibration. जिस तरीके से ये बर्ड व्यू कैलिब्रेट होकर हमें एक प्रॉपर ऊपर की तरफ से you know सिंक्रोनाइज व्यू दिखाता है, that is the biggest USP of ours. And दोस्तों the best feature of this 360 camera is हम जैसे जैसे गाड़ी ड्राइव करेंगे गाड़ी के चारों तरफ ये प्रॉपर एचडी क्लैरिटी में रिकॉर्ड भी करेगा। है कि नहीं जोरदार? जब आपका व्यू ये देखना बंद हो जाए, let it be two minutes to two hours, आप इसको लॉन्ग प्रेस करके रखिए and as it is it will go back to the original display. How cool is it? दोस्तों अभी आपने देखा किस तरीके से हमने ये वेन्यू गाड़ी के अंदर भी 360 कैमरा लगाया है। मतलब पहले एक रूल था कि भाई अगर गाड़ी के कंपनी के प्लेयर के अंदर रिवर्स कैमरा कंपनी से नहीं आता है तो आप उसमें 360 नहीं लगा सकते हो, but now we have surpass that also. अगर आपको गाड़ी के कंपनी प्लेयर के साथ रिवर्स कैमरा नहीं आता है, चाहे वो वेन्यू हो, सोनेट हो, नेक्सॉन हो, बेस वेरिएंट कार्स में भी, तो भाई आज उस गाड़ी के सिस्टम में भी हम 360 लगा सकते हैं। तो अगर आप चाहते हो इस टाइप के इंटरेस्टिंग चीज़ें आप मिस आउट ना करें तो भाई do not forget to subscribe to our channel, share this video with all your Venue lovers, चाहे वो बेस वेरिएंट हो या मिड वेरिएंट या टॉप वेरिएंट, आज हर वेरिएंट के हर गाड़ी के अंदर हम ये 360 कैमरा लगा सकते हैं। Thank you so much everyone for the love and the trust you guys have been showering towards us. Thank you so much everyone.